कहते हैं जोड़ी आस्मान में बनती है और हर किसी इंसान के लिए उपर वाले ने किसी ना किसी को बनाया है धर्थी पर कौन अपने पार्टनर से कहां टकरा जाए किसी को नहीं पता हम बात कर रहे हैं मेरट की आईशा की आईशा की सद्दाम से दोस्ती इंस्ट्राग्राम पर हुई कब दोस्ती प्यार में बदल गई पता ही नहीं चला दोनों की शादी में बहुत अर्चनी थी क्योंकि आईशा यूपी के मेरट की रहने वाली है और सद्दाम बिहार के अरहरिया का लेकिन कहते हैं ना कि प्यार के आगे तमाम मुश्किले भी फी की नजर आती हैं फिर क्या था मेरट से 1300 किलो मेटर दूर आईशा अपने इंस्टाग्राम लवर से मिलने बिहार के अरहरिया पहुंच गई जब ये बात मीडिया के सामने आई तो बिहार से वीजेपी विधायक विने कुमार मंडल ने मुश्किलिम जोड़े की शादी अपने घर पर कराने की विवस्ता की वहीं दोनों के परिवार वालों से बात कर रजामंदी से दोनों का निकाप पढ़ाया गया तीन दिन पहले मिरट कॉलेज से एक छात्रा के गुमसथ्की की सुचना पर दे थी और उसकी बरामत की लगातार प्रयास किये जा रहे थे संबन में उसकी लोकेशन अरेरिया जिले में ट्रेस हुई थी और वहाँ जब पुलिस की टीम पहुची तो बातला की वह अपने स्विच्छा से एक युवक के साथ आई है और दोनों युवक और युवक्ती बालिक हैं और उन्होंने स्विच्छा से अपना निकाह प्रचा लिया है और इस संबन में उनका बयान लेकर और उनका मजिस्ट्रेट के सामने बयान कराकर आवेशा के दिक करवाई थी आपको बता दे कि आईशा भी ते 18 मार्च को घर से कॉलेज के लिए निकली थी लेकिन कॉलेज नहीं पहुशने पर घरवालों ने लड़की की तलाश शुरू कर दी इसको लेकर कॉलेज छात्राओं ने काफी हंगामा और प्रदर्शन भी किया यहां तक की छात्रों ने पुलिस प्रशाशन को छात्रा की बरामदगी ना होने पर कॉलेज में ताला लगाने की चेतावनी तक देडा ली जिसके बाद मेरट पुलिस ने छात्रा की तलाश करने में तेजी कर दी CCTV फोटेज और कॉल डिटेल्स के अधार पर पुलिस ये पता लगाने में काम्याब हुई कि लड़की बिहार के अररिया में ही है यहां लड़की अपने इंस्टाग्राम लवर से मिलकर शादी करने पहुँची लड़की बालिग है और वो अपने मर्जी से अपने जीवन साथी को चुन सकती है बिहार पहुची मेरे पुलिस लड़की का बैयान दर्ज कर वापस लोट आई है निउस देस्ट झाल कर झाल